ये स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है most important topic moving coil galvanometer, जिसको हम एमसीजी भी बोलते हैं। ये moving coil गैल्वेनोमीटर होता क्या है बेटा? देखो एक बात मैं तुम्हें बताऊं, ये तो टॉपिक थोड़ा लेंथी है, थ्योरेटिकल टॉपिक है, तो ध्यान से इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। मैं आपको पूरा प्रॉपर इसको तुम्हें अभी समझा देता हूँ, यहाँ पर ध्यान से क्लियर कर। ये हमारे पास क्या है, एक डायग्राम है जिसे हम इसको एक्सप्लेन करेंगे अच्छे से, तो ध्यान देना बेटा सभी। तो हम बात करते हैं moving coil गैल्वेनोमीटर की। moving coil गैल्वेनोमीटर क्या होता है? ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो यूज किया जाता है किस लिए? Detection of measurement of small electric current. जो स्मॉल electric करंट को, रन करंट को, बहुत स्मॉल करंट्स को मेजर करने के लिए इसका यूज किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं moving coil गैल्वेनोमीटर। इसका प्रिंसिपल क्या है, कंस्ट्रक्शन क्या है, वर्किंग क्या है, थ्योरी क्या है इसमें, और कंडीशंस क्या क्या आती हैं, वो हम आज एक्सप्लेन करेंगे इस लेक्चर के अंदर। तो देखो बेटा, हमारे पास क्या है, moving coil गैल्वेनोमीटर। तो moving coil गैल्वेनोमीटर क्या होता है? It is an instrument used for detection and measurement of small electric current. ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम यूज करते हैं किसके लिए? स्मॉल electric करंट को डिटेक्ट करने के लिए, मेजरमेंट करने के लिए। सबसे पहले हमारे पास आता है इसमें प्रिंसिपल। प्रिंसिपल क्या होता है कि when a current carrying coil, अब ध्यान देना इसके अंदर, जब मैं किसी करंट कैरिंग कॉइल को, इससे पहले जो टॉपिक मैंने कराया था, क्या करवाया था भाई, कि current carrying coil placed in a magnetic field then it produce torque, करवाया था ना। तो वही इसकी प्रिंसिपल है कि जब करंट कैरिंग कॉइल को मैं magnetic field में रखूंगा तो वो क्या करेगा, वो टॉर्क प्रोड्यूस करेगा। क्या प्रोड्यूस करेगा? टॉर्क। तो ध्यान दीजिए सभी बच्चे, इसमें मैंने यहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है, इसमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा और उसको मैं कहाँ रखूंगा, नॉर्थ और साउथ में, तो it produce the torque, rotation ये प्रोड्यूस करेगा। ओके बेटा, पहले आप कंस्ट्रक्शन देख लीजिए। कंस्ट्रक्शन मैंने क्या कर रखा है, कंस्ट्रक्शन में हमने बेटा P Q R S one हमने कॉइल लिया है, number of large number of turns of copper coil. इस कॉइल को हमने क्या करा है, इस कॉइल को मैंने एक सिलेंड्रिकल बॉडी के चारों तरफ इसको क्या कर दिया, वाउंड कर दिया है, जिसको मैंने स्प्रिंग एस डैश के साथ कनेक्ट किया है, टी टू के साथ कनेक्ट कर दिया। यही वायर हमारा एम, हमारा एम का मतलब मिरर है, जो फॉस्फोर ब्रॉन्ज स्ट्रिप से होते हुए, ये फॉस्फोर ब्रॉन्ज की स्ट्रिप है बेटा, वायर जो है, तो ये यहाँ पर जाकर हमारा किससे कनेक्ट है, टी वन से कनेक्ट है। तो टी वन से जब हमारा करंट फ्लो करेगा, यहाँ से इसमें करंट फ्लो करके यहाँ से जाकर ये हमारा टी टू तक चला जाएगा। ओके बेटा, ये हमारे पास है। इसको मैंने किसमें रख दिया, नॉर्थ साउथ पोल्स के बीच में इसको मैंने रख दिया है। तो कंस्ट्रक्शन में मैंने तुम्हें बता दिया कंस्ट्रक्शन में कौन कौन चीज़ें हमारी क्या क्या हैं। अब हम जो आपसे डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे बेटा किसके बारे में, सिर्फ और सिर्फ इसके वर्किंग के बारे में। तो वर्किंग क्या है, वर्किंग समझ लीजिए ध्यान से सभी। पहले थोड़ी सी चीज़ और इसमें बता देता हूँ मैं कंस्ट्रक्शन में। अब यहाँ से डायरेक्शन क्या होती है, नॉर्थ टू साउथ। डायरेक्शन क्या होती है magnetic field की, नॉर्थ टू साउथ। जैसे नॉर्थ टू साउथ रखेंगे जाएगा, डायरेक्शन जाएगी हमारे पास magnetic field की। करंट कैरिंग जो कॉइल है हमारे पास ये magnetic field के कॉन्टेक्ट में आएगा और क्या प्रोड्यूस करेगा, टॉर्क प्रोड्यूस करेगा। टॉर्क प्रोड्यूस करेगा तो ये रोटेट होगा, रोटेट होगा तो ये जो स्प्रिंग है ये क्या हो जाएगा बेटा, ट्विस्ट हो जाएगा। भाई कोई चीज़ घूमती जाएगी घूमती जाएगी तो क्या हो जाएगी, ट्विस्ट हो जाएगी, हो जाएगी ना ट्विस्ट। तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जिस पॉइंट पर आकर ये इसको बैक मारेगा, बैक मारेगा तो ये एक बार फिर वापस उसी घूमकर, भाई जो स्प्रिंग है स्प्रिंग घूमती जा रही है, ये कॉइल घूमता जा रहा है घूमता जा रहा है, तो स्प्रिंग क्या होगी, ट्विस्ट हो गई। तो एक पॉइंट आएगा, एक ऐसी पॉइंट आएगा जिस पॉइंट पर आकर ये कॉइल क्या होगी, वापस रिबाउंड हो जाएगी। तो उस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, उस पॉइंट का मतलब क्या होगा बेटा कि वो जो पॉइंट है उस पॉइंट पर जो टॉर्क हमारा होगा, टॉर्क मतलब टॉर्क की value N I B sine alpha होती है हमारे पास, तो वो जो पॉइंट होगा N I B A sine of alpha वो प्रोड्यूस करेगा रिस्टोरिंग टॉर्क। भाई आपको मैं, मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ, इलेवेंथ में भी तुम्हें एक्सप्लेन किया था कि अगर कोई भी हमारे पास स्प्रिंग है उसको मैंने खींचा, खींच दिया, स्ट्रेच हो गया, जैसे ही छोड़ूंगा तो क्या होगा, वो वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन में वापस जाएगा। किसकी वजह से, due to the restoring force. Okay, ऐसी ये कॉइल है बेटा, ये कॉइल रोटेट कर रही है due to the magnetic field, लेकिन इस स्प्रिंग की वजह से रिस्टोरिंग जो टॉर्क होगा हमारे पास उसकी वजह से क्या होगा, टॉर्क क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा। तो इसको रिस्टोरिंग टॉर्क की वजह से क्या होगा, ये, ये वापस उसी अपनी पोजीशन में वापस आ जाएगी। किसकी हेल्प से, रिस्टोरिंग टॉर्क की वजह से। जैसे रिस्टोरिंग फोर्स होता है, इसमें रिस्टोरिंग टॉर्क, फोर्स में तो लेंथ की बात करते हैं, लेंथ इंक्रीज हो गई तो वापस आ गई तो रिस्टोरिंग फोर्स हो गया। टॉर्क में रोटेशन में रोटेट होकर वापस अपनी उसी पोजीशन में वापस आ जाती है तो उसको बोलते थे रिस्टोरिंग टॉर्क। क्लियर बेटा? जिसमें हमने क्या वैल्यू ली थी तुम अभी को याद पता हो तो रिस्टोरिंग फोर्स का हमारे पास माइनस, हमने क्या लेते थे, रिस्टोरिंग फोर्स माइनस के एक्स लेते थे ना रिस्टोरिंग फोर्स। इसमें क्या होगा, रिस्टोरिंग टॉर्क है तो tau is equal to minus के के थीटा। फोर्स कितना, टॉर्क कितना लग रहा है, N I B A sine alpha. Clear बेटा? या हम बोलते हैं मैक्सिमम फोर्स लगेगा तो अल्फा नाइन्टी हो जाएगा, तो torque tau is equal to N I B A, तो tau is equal to maximum force लग रहा है तो N I B A is equal to में के थीटा। एनी प्रॉब्लम? क्लियर है बच्चों? कुछ अगर पूछना चाहते हो तो आप मेरे से पूछ सकते हो। ठीक है, ये हमारे पास क्या हो गया, के थीटा। ये रिस्टोरिंग फोर्स तो होता है माइनस के थीटा होता है, लेकिन हमारे पास क्या लग रहा है इसके अंदर, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क लग रहा है, जिसकी वजह से डायरेक्शन क्या होगी, इसकी अपोजिट हो जाएगी, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो क्या वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, के theta. N I B A is equal to में के थीटा। एनी डाउट? तो उसके बाद हम देख लेंगे, ध्यान देना बेटा, N I B is equal to के थीटा हमारे पास आ गया, तो आई की वैल्यू क्या हो गई, I is equal to N B A को ले जाओ के के नीचे, के अपॉन में एन बी ए इंटू में क्या हो जाएगा थीटा।
इस ये कांस्टेंट है, इसको मैं जी के इक्वल मान लेता हूँ, I into G theta, G constant है तो I directly proportional to theta. तो इसका मतलब करंट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिफ्लेक्शन पर डिपेंड करता है। मतलब जितना ज़्यादा तुम करंट फ्लो करोगे कॉइल के अंदर उतना ही ज़्यादा उसके अंदर क्या होगा, डिफ्लेक्शन होगा। तो मैं इसको टॉपिक को एक बार तुम्हें समझा देता हूँ तुम्हारे इस पे नोट्स में। ये हमारे पास moving coil गैल्वेनोमीटर है। moving coil गैल्वेनोमीटर में तुम्हें बता दिया कि it is an instrument use for detection and measurement of small electric current. जो क्या होता है moving coil गैल्वेनोमीटर। प्रिंसिपल क्या होता है कि when current carrying coil is placed in magnetic field it experience a torque. तो क्या करेगा, टॉर्क प्रोड्यूस करेगा। कंस्ट्रक्शन में हमने P Q R S one coil ले ली, हमने नॉर्थ साउथ पोल के बीच में रख दिया है। उसके बाद हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर देख लीजिए, is wound non magnetic metallic frame. ये नॉन मैग्नेटिक मेटेलिक फ्रेम के ये है, एल को बोल रखा हमने। The coil suspend movable torsion head, torsion head का मतलब ये एच पॉइंट यहाँ पर कनेक्ट है, ये एच पॉइंट पर। उसके बाद कहता है और लोअर एंड ये जो है ये हमारा टी टू पॉइंट पर कनेक्ट है, lower end, lower end connect to by T two. S one हमारे पास क्या हो गया, स्प्रिंग हो गया। अच्छा एक बात हम बात करें कि रेडियल फील्ड के बारे में। रेडियल फील्ड बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है बेटा कई बार। रेडियल फील्ड क्या है, जैसे हमारी ये कॉइल है, ये न, मैंने, मैंने क्या रख दिया, magnetic field के बीच में ये कॉइल रख दिया, करंट कैरिंग कॉइल। तो जो हमारे पास कॉइल होगा ना, जो हमारे पास ये magnetic field होगी, ये हमारी ऐसे सीधे ना जाके ये ऐसे जाकर पास होगी इसके अंदर से रेडियल फील्ड। ऐसा क्यों? क्योंकि कॉइल के हमेशा magnetic field क्या होगी, पैरेलल होगी। पैरेलल का मतलब जिस डायरेक्शन में हमारे, जैसे कॉइल हमारे इस डायरेक्शन में तो magnetic field भी हमारे इस डायरेक्शन में होगी, जिसकी वजह से थीटा हमेशा क्या बनेगा, पैरेलल में जीरो बनेगा। तो हमने बता भी रखा है, the makes the magnetic field linked with the coil to be radial field. Radial field का मतलब that is the plane of the coil in all position remains parallel to the direction of magnetic field. Her coil मतलब कि हर डायरेक्शन में जो कॉइल होगा वो क्या होगा, magnetic field के पैरेलल होगा, जिसको हम क्या बोल देते हैं, रेडियल फील्ड होता है। रेडियल फील्ड होना इसमें बहुत जरूरी है। और जो स्प्रिंग है हमारा एस डैश, ये हमारा तीन तरह काम करता है। पहला काम क्या करेगा, देखो, it provide passage of current P Q R S, मतलब इसके देखो पी क्यू आर एस, मतलब यहाँ से जो करंट फ्लो हो रहा है ये इसी की वजह से फ्लो हो रहा है एस वन एस डैश की वजह से। Second, it keep the coil in position, position में रखेगा। पोजीशन में जैसे रोटेट होगा, रोटेट होने के बाद रिस्टोरिंग फोर्स कर देगा तो क्या आ जाएगा हमारे पास, सीधी सी बात है। थर्ड पॉइंट हमारे पास क्या होता है, हमारे पास रिस्टोरिंग टॉर्क। रिस्टोरिंग टॉर्क का मतलब क्या हुआ कि जैसे ही कॉइल को हमने रखा, रोटेशन आई, रोटेशन में भी हमारी हेल्प क्या करता है, ये स्प्रिंग करता है। तो ध्यान देना, तीनों चीजें बता रहा हूं मैं। करंट को पास होने में, keep the coil in position, position में रखेगा इस कॉइल को, जैसे रोटेट होगा तो वापस उसी पोजीशन में ले आएगा, ये इधर उधर मूव नहीं करेगा, ठीक है बेटा। थर्ड हमारे पास पॉइंट क्या है, generate the restoring torque. Restoring torque generate होगा, तुम्हें पता है अगर वापस पोजीशन में कब आएगा भाई, कोई भी चीज़ अगर स्प्रिंग को मैं खींच दूं और छोड़ दूं तो क्या वापस पोजीशन में आ जाता है ना, तो रिस्टोरिंग फोर्स होता है। इसके अंदर हम टॉर्क की बात करें तो रिस्टोरिंग टॉर्क भी क्या करता है, स्प्रिंग क्रिएट करता है।
थ्योरी में मैंने बता दी, लेंथ इसकी लेंथ है, आई इसका इसमें करंट फ्लो कर रहा है, बी इसकी ब्रेथ है, ए एरिया है, बी magnetic field अंदर रखा हुआ है, तो जिसकी वजह से magnetic field की वैल्यू हमने क्या निकाली, tau is equal to N I B A sine of theta या साइन ऑफ अल्फा। ये हमारे पास हो गया, वही हमारे पास अल्फा एंगल बना रहा है जो हमने निकाला था फॉर्मूला लास्ट उसमें, ये हो गया हमारे पास। और अल्फा की वैल्यू मैंने 90 निकाली थी लास्ट टॉपिक में, फिर बता देता हूँ यहाँ पर तुम्हें ध्यान हो तो मैंने लास्ट टॉपिक में एक बार डिस्कस की थी कि theta plus alpha is equal to 90 क्या था, थीटा की वैल्यू क्या होगी 90 माइनस अल्फा, ये तो था बेटा। लेकिन यहाँ रेडियल फील्ड की बात कर रहे हैं, रेडियल फील्ड में थीटा क्या होता है zero, zero plus alpha is equal to 90, तो अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी 90। रेडियल फील्ड है इसलिए अल्फा की वैल्यू 90 होगी, अल्फा की वैल्यू 90 मतलब मैक्सिमम फोर्स लगेगा, मैक्सिमम फोर्स मतलब टॉर्क लगेगा, और मैक्सिमम टॉर्क लगेगा तो रिस्टोरिंग टॉर्क भी प्रोड्यूस हो जाएगा। तो ये ध्यान दे लीजिए इधर, theta plus alpha is equal to 90, ये जीरो जाएगा तो अल्फा 90, तो N I B S alpha, alpha 90 तो मैक्सिमम टॉर्क, मैक्सिमम टॉर्क लगा तो क्या होगा, रिस्टोरिंग टॉर्क प्रोड्यूस होगा, यही चीज़ इसमें लिखी हुई है। तो N I B is equal to क्या हो जाएगा K theta, I equal to K upon N B theta into G theta. G theta का मतलब हमारे पास क्या है, जी थीटा का मतलब ये है कि हमारे पास यहाँ कांस्टेंट वैल्यू आ जाएगी, तो जिसको डायग्राम साइन लगा देंगे, इसका मतलब कि जितना करंट हम देंगे उतना ज़्यादा डिफ्लेक्शन होगा। अब आता है current sensitive voltage sensitive conditions, किसकी, इसी टॉपिक इसी इसमें। तो पहले बात करें करंट सेंसिटिविटी की। करंट सेंसिटिविटी क्या होती है, the deflection produce in the galvanometer when a unit current flow through it. जब यूनिट करंट, जब इसमें यूनिट करंट फ्लो करता हूं यहाँ पर तो कितना डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस होगा, उसका जो हमारे पास रीडिंग जो हमारे पास आएगी वो आएगी current sensitive. I S theta upon I, N B upon में के, ये थीटा की वैल्यू होती है, ये हमारे पास इसका फॉर्मूला हो जाएगा। थीटा मतलब रेडियन, आई का मतलब एम्पियर, तो रेडियन पर एम्पियर इसकी। वोल्टेज सेंसिटिविटी में ही वही हमारे पास deflection when galvanometer when a unit voltage applied, जब मैं यूनिट वोल्टेज अप्लाई करूंगा तो हमारे पास ये वैल्यू थीटा अपॉन we, जब यूनिट करंट करूंगा तो थीटा अपॉन आई, तो वी एस थीटा की वैल्यू कितनी है, थीटा की वैल्यू तुमने निकाली यहाँ पर, कितनी वैल्यू निकल के आई एन बी ए अपॉन में के, उसको हम यहाँ लगा देंगे। V equal to I R होता है, I R लगा देंगे, जो कैंसिल होगा कैंसिल करके वी एस की वैल्यू हमारी ये आ जाएगी। ये हमारी कंडीशन आ गई। कंडीशन का मतलब क्या है सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर का, it shows large deflection. देखो इस फॉर्मूले को देखो, इस फॉर्मूले पे डिपेंड करता है कि लार्ज डिफ्लेक्शन कब होगा, जो इन पॉइंट्स पे डिपेंड करेगा। मतलब, मतलब अगर नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा होंगे तो लार्ज डिफ्लेक्शन होगा, magnetic field ज्यादा होगा तो लार्ज डिफ्लेक्शन होगा, एरिया ज्यादा होगा तो लार्ज डिफ्लेक्शन होगा, करंट ज्यादा होगा तो लार्ज डिफ्लेक्शन होगा। बात समझ में आई? लेकिन अगर के की वैल्यू कम होगी, के की मतलब कांस्टेंट जो वैल्यू है हमारे पास, रिस्टोरिंग फोर्स के कांस्टेंट जो है, अगर वो ज़्यादा होगा तो एंगल हमारा कम होगा। बस इस बात का हमें ध्यान रखना है। इसी के साथ ये इंपॉर्टेंट टॉपिक भी हमारा कवर हो चुका है। कोई डाउट हो तो मेरे से पूछ लेना, बाकी तुम्हारे दोनों टॉपिक्स हमारे कंप्लीट हो गए। बेटा आप स्वस्थ रहो, मस्त रहो। जो डाउट नहीं बेटा, ध्यान से वीडियोस को वॉच करो, समझो। नहीं समझ में आता है तो आप मुझे किसी भी टाइम कॉल कर सकते हैं। आपके पास मेरा फ़ोन नंबर है, व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपके पास मेरा व्हाट्सअप नंबर भी है। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड, अगर आपको जूम क्लासेस लेनी है या वीडियो में आना है उसके बाद आपको डाउट लेने हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। Okay students.